वन स्वागत है आपका मेरे चैनल EngineersAdda में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ए आई airport services limited की तरफ से जो जॉब वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में। इसका जो पहले नाम था air India air transport service के नाम से जाना जाता था, अब इसका नाम बदल के हो गया है ए आई एयरपोर्ट सर्विस लिमिटेड की तरफ से। वॉक इन इंटरव्यू निकला है, वॉक इन रिक्वायरमेंट है देहरादून चंडीगढ़ एयरपोर्ट के लिए और इसमें काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी आई हुई है और काफ़ी अच्छी पोस्ट के लिए। और सबसे अच्छी बात है 10th पास, 12th पास और ग्रेजुएशन के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें सीधे वॉक इन इंटरव्यू होगा विदाउट कोई रिटन टेस्ट वगैरह, तो काफ़ी अच्छा मौका है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि किस किस चीज़ के लिए क्या क्या पोस्ट आई हुई है। देहरादून में डिप्टी मैनेजर की पोस्ट, ड्यूटी मैनेजर की पोस्ट आई हुई है, एक वैकेंसी है। और चंडीगढ़ में ड्यू-, ड्यूटी मैनेजर और जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की पोस्ट आई है एक एक, यानी कि, अ, ड्यूटी मैनेजर के लिए देहरादून चंडीगढ़ दोनों जो वैकेंसी है और जूनियर ऑफिसर के लिए चंडीगढ़ में है। और चंडीगढ़ में custom service executive, customer service executive 10 post है, जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए 10 पोस्ट है। देहरादून में कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए 7 पोस्ट है और जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए 7 पोस्ट है। अब बात करते हैं हम लोग ramp service executive के लिए और फिर utility agent cum ramp driver के लिए। और, अ, देहरादून में भी सेम इन दोनों पोस्ट के लिए 5 और 4 पोस्ट है चंडीगढ़ में और 3 और 2 पोस्ट है देहरादून में। अब हम बात करते हैं चंडीगढ़ में handyman की और हैंडी वोमेन की और देहरादून में handyman और हैंडी वोमेन की। तो चंडीगढ़ में handyman की 5 पोस्ट है और हैंडी वोमेन की 5 पोस्ट है और देहरादून में handyman की 10 पोस्ट है और हैंडी वोमेन की 3 पोस्ट है। और यानी कि टोटल जो पोस्ट आई हुई है देहरादून और चंडीगढ़ मिला के वो टोटल 74 पोस्ट आई हुई है। और जो इसका वॉक इन इंटरव्यू डेट है, आ, पहले जो ड्यूटी मैनेजर, जूनियर ऑफिसर और कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए वो 16 अप्रैल और 17 अप्रैल को है, यानी कि 16 अप्रैल और 17 अप्रैल को जो भी कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई किए रहेंगे वो जाके इस फॉर्म को दे सकते हैं। 9:30 बजे से लेके 12:30 बजे का टाइम है वहाँ पे अपीयर होने का और सीधे वहाँ पे अपना, अ, जो भी रिक्वायरमेंट है वो लेके वहाँ पे पहुँच सकते हैं, जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जो भी क्वालिफिकेशन है वो लेके पहुँच सकते हैं। और बाकी के पोस्ट के लिए ramp service executive, utility agent cum ramp driver, बाकी सारी पोस्ट के लिए जो इंटरव्यू का डेट है वो 18 अप्रैल और 19 अप्रैल है और टाइमिंग सेम है 9:30 से लेके 12:30। और जो एड्रेस है वो है आपका श्री गणपति गार्डन वेन्यू जो है, एड्रेस यहाँ पे Doon public school road Baniawala Dehradun, यानी कि एड्रेस भी यहाँ पे लिखा हुआ है। और 16 से लेके, अ, 19 अप्रैल तक ये इंटरव्यू का डेट रहने वाला है और 74 पोस्ट के लिए इंटरव्यू होने वाला है। 10 पास, 12th पास और ग्रेजुएशन सारे एम्प्लॉयज़ को भर सकते हैं। यहाँ तक कि ये पोस्ट डिप्लोमा वगैरह के लिए। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि आई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड है क्या। Formally known as Air India Air Transport Service Limited wishes to fill an existing vacancy as per estimated requirement, यानी कि ये Air India Transport Service Limited के नाम से पहले जाना जाता था और उसमें आ रहा है। और ये जो जॉब है fix term contract basis 3 years है, यानी कि ये 3 साल का भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब है। इसके बाद से आपकी परफॉर्मेंस को देखते हुए और रिक्वायरमेंट को देखते हुए इसको आगे एक्सटेंड किया जाएगा। अब बात करते हैं कि जैसे विजन क्या है ए आई सर्विसेज लिमिटेड का, तो ये कि providing world class ground handling service at all Indian airport and expand globally, यानी कि इंडियन एयरपोर्ट्स पे वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए ये सारी वैकेंसीज आई हुई हैं। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो ड्यूटी मैनेजर की जो पोस्ट थी, ड्यूटी मैनेजर पैसेंजर के लिए, उसमें ग्रेजुएशन चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में और 16 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। जो एक्सपीरियंस चाहिए वो किसमें चाहिए, passenger handling function with an airline और एयरपोर्ट ऑपरेटर, यानी कि इसमें 16 साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। और इसमें जो सैलरी रहने वाली है वो रहने वाली है पैंतीस हज़ार रुपये। और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो पचपन साल है, यानी कि जो भी कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिल करेंगे उनकी मैक्सिमम एज पचपन साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं हम लोग जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की। तो जूनियर ऑफिसर टेक्निकल के लिए बैचलर की डिग्री चाहिए मैकेनिकल में, इंजीनियरिंग में bachelor of engineering in mechanical, automobile production या फिर इलेक्ट्रिकल में, यानी कि इसमें जो ग्रेजुएशन चाहिए इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में, वो ऑटोमोबाइल का रहे, मैकेनिकल का रहे या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का रहे। मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल रहनी चाहिए, होनी चाहिए। और जो सैलरी यहाँ रहने वाली है उनतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये रहने वाली है। अब बात करते हैं हम लोग कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की। तो इसमें ग्रेजुएशन चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से और इसमें अपर एज लिमिट अट्ठाईस साल है और जो सैलरी है वो चौबीस हज़ार नौ सौ साठ है। यहाँ पे ये भी लिखा गया है कि प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, जिनका कि पहले का एयरलाइन या फिर कार्गो में टिकटिंग एक्सपीरियंस हो। अब बात करते हैं हम लोग जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की। ये सबसे अच्छी पोस्ट है ट्वेल्थ स्टूडेंट के लिए। जो भी ट्वेल्थ अपना पास किए हैं किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये सैलरी रहने वाली है। और इसमें ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। अब हम लोग बात करते हैं ramp service executive की। तो इसमें थ्री इयर्स डिप्लोमा चाहिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्शन में, यानी कि तीन साल का डिप्लोमा का जिसका कोर्स रहेगा वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। या फिर आईटीआई रहे तीन साल का मोटर व्हीकल ऑटो इलेक्ट्रिकल में, यानी कि ये जॉब डिप्लोमा प्लस आईटीआई दोनों के लिए है। और इसकी जो सैलरी है वो चौबीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये रहने वाली है और अट्ठाईस साल अपर एज लिमिट है। अब बात करते हैं हम लोग अगले पोस्ट की, जो कि utility agent cum ramp driver है। उसके लिए टेंथ पास, मतलब टेंथ पास स्टूडेंट भी पास कर सकते हैं और एयरपोर्ट में काम कर सकते हैं। इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये इसमें सैलरी रहने वाली है। अब बात करते हैं handyman या हैंडी वोमेन की। इनके लिए भी दस पास चाहिए, हमारा टेंथ पास रहे और must be able to read and understand English language, यानी कि इनको इंग्लिश पढ़नी और समझनी आती हो। और अट्ठारह हज़ार आठ सौ चालीस रुपये इसमें सैलरी रहने वाली है और अपर एज लिमिट जो है वो अट्ठाईस साल का रहने वाला है।
अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है। तो अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे ड्यूटी मैनेजर के लिए पर्सनल या फिर वर्चुअल इंटरव्यू, यानी कि ये इंटरव्यू आपका पर्सनल भी हो सकता है, वर्चुअल भी हो सकता है। जो डेट पड़ा हुआ है सोलह अप्रैल से लेके उन्नीस अप्रैल के बीच में। रैंप के लिए भी से, सेम है आपका, और जो मतलब ड्राइविंग उनको test driving driving test include रहेगा उसमें, और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू होगा। बाकी सारे पोस्ट के लिए यानी कि इसमें कोई रिटन टेस्ट नहीं होने वाला है, सीधे इंटरव्यू बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब बात करते हैं इसमें हम लोग अप्लाई कैसे करेंगे। तो ये जो है वॉक इन इंटरव्यू है और इसमें अप्लाई करने के लिए पाँच सौ रुपये का फ़ीस है जो भी कैंडिडेट को भरना रहेगा। और इस फॉर्म को भरने के बाद वो आप सोलह अप्रैल से लेके अलग अलग पोस्ट के लिए उन्नीस अप्रैल तक वैकेंसी है, आप वहाँ जाके इस टेस्ट को दे सकते हैं और वहाँ पे आप लोग काम कर सकते हैं। सिलेक्शन सिर्फ आपका और पर्सनल इंटरव्यू बेसिस पे है वहाँ पे, और कोई इसमें रिटन एग्ज़ाम नहीं है। यानी कि ये जो जॉब आई है tenth pass, twelfth pass, graduation और डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए आई हुई है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है और सैलरी भी काफ़ी अच्छी है। और ये जो डेट है वो याद रहे, सी सोलह अप्रैल से लेके उन्नीस अप्रैल के बीच में आपको वॉक इन इंटरव्यू देहरादून में देना है। ऐसे ही और जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching, bye.